हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम मेंटेनेंस केस और स्पेशली DV case पर कुछ बात करने वाले हैं जो कि आपके बहुत काम आ सकती है। देखिए दोस्तों, आपने देखा होगा कि पत्नी आपके ऊपर एक मेंटेनेंस का केस डालती है। जनरली वो केस 125 सीआरपीसी के अंतर्गत होता है, लेकिन फिर आपने देखा होगा कि कुछ ही समय के बाद या पैरेलली कई बार वो DV का केस भी फाइल कर देती है। अब दोस्तों, एक मेरे पास अभी हाल ही में केस आया था, उसमें क्या था कि लड़की ने दो केस एक ही तारीख पे फाइल किए, 125 सीआरपीसी और dv act. अब मैं अगर लड़की के पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं तो कितनी गलत चीज़ है। क्यों? क्योंकि अगर वो दो केस फाइल कर रही है, उसके दो केस के एक्सपेंडिचर हो रहे हैं और उसको रिलीफ एक ही जगह मिलना है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जो लेटेस्ट गाइडलाइंस हैं उनके अकॉर्डिंग क्या है कि अगर ऑलरेडी आप किसी एक केस में मेंटेनेंस दे रहे हो तो दूसरे केस में जो है वो मेंटेनेंस की अमाउंट सेट ऑफ होगी। ये तो है नहीं कि दोनों जगह अलग अलग होगी। तो उस लड़की को फ़ायदा क्या मिला? तो वही चीज़ होती है कि जैसे हम गाइडेंस लेते हैं उसके अनुसार हम आगे बढ़ जाते हैं, एक लेमैन को पता नहीं होता। और अगर आप हस्बैंड हैं तो आपके पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ अच्छी है कि अगर उन्होंने दो केस फाइल कर रखे हैं तो आप इस चीज़ से मत घबराओ कि DV में आपको अलग पैसा देना होगा और 125 में अलग। अब बात आ जाती है 125 की, तो 125 एक ऐसा केस है जिसमें आप क्वेश्चनिंग में नहीं जा सकते। मीन्स अगर केस आपके ऊपर पड़ा है तो उस केस को आपको फाइट ही करना पड़ेगा। और फाइट भी क्या करना पड़ेगा, मेनली आपकी इनकम पे ही सब कुछ डिपेंड करता है कि आपकी इनकम कितनी है, आप अपनी इनकम किस तरह से शो करते हैं। कोर्ट आपकी इनकम को आपके वर्जन के बाद कितना कंसिडर करता है और उस कंसिडरेशन के बेस पे ही सामने वाले का मेंटेनेंस तय होता है। अब अगर आपने देखा होगा पिटिशंस में लिखा होता है कि मुझे 1 लाख रुपए महीना चाहिए, 4 लाख रुपए महीना कमाता है, लेकिन एक्चुअल में आपकी इनकम 50,000 रुपये महीना ही है। तो वो जो फिगर्स हैं उन पे आपको जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो कोर्ट आपका तय करेगी मेंटेनेंस वो केवल आपकी इनकम और सैलरी के बेस पर ही करेगी। अब DV के केस के अंतर्गत क्या होता है कि आपके ऊपर एलिगेशन होते हैं कि आपने घरेलू हिंसा कारित करी है पत्नी के साथ, आपके परिवार वालों ने करी है, लेकिन सच्चाई ये होती है कि आपके परिवार के साथ वो कभी रही नहीं। आप पत्नी के साथ अलग फ्लैट में निवास करते हो और शादी से ही जो माता पिता हैं वो अपने अलग घर में निवास करते हैं। तो दोस्तों, ऐसे केस में मैंने पहले आपको कई बार बताया, अलग अलग वीडियोज बनाए कि आपको डिस्चार्ज फाइल करना चाहिए कि इन लोगों पर तो ये केस बनता ही नहीं। इसके अतिरिक्त मैंने एक वीडियो बनाया था जिसकी खूब दबा के कॉपी हुई है, और वो वीडियो था दोस्तों डिसमिसल पे, और इस पर बहुत सारे लोगों के मेरे पास क्वेरीज भी आई हैं कि सर आपने डिसमिसल पर एक वीडियो बनाया था। उस पर मैंने टाइटल में भी डाल दिया था फर्स्ट टाइम ऑन यूट्यूब। उससे पहले एक्चुअल में मैंने भी उस पर कोई वीडियो नहीं बनाया था। अब दोस्तों ये जो डिसमिसल है ये केस आते ही आप डाल सकते हो, ऐसा नहीं है कि केस में आप ऑलरेडी कार्रवाई कर चुके हो उसके बाद फिर आप डिसमिसल डालेंगे तो आपका काम चल जाएगा। ये आप ही की क्वेरीज के आधार पर मैं वीडियो बना रहा हूँ। डिसमिसल होता है कि आपके पास एक पिटीशन आई और आप सबकी तरफ से इंक्लूडिंग हस्बैंड आप कोर्ट को ये कह रहे हैं कि केस हम पे नहीं बनता, इसको खारिज किया जाए।
अब दोस्तों ये जो डिसमिसल होता है, जब ये डिसमिसल आप कोर्ट के अंदर डालते हैं दोस्तों, अगर आपका ये डिसमिसल एक्सेप्ट होता है तो आपकी पूरी की पूरी पिटीशन खारिज हो जाएगी। अभी परसों नरसों किसी का मैसेज आया था व्हाट्सएप पे, मैं उसका स्क्रीनशॉट कम्युनिटी में शेयर करूंगा। तो उसमें था कि सर ऐसा है कि मेरी वाइफ ने मेरे पे केस किया, झूठा DV का केस था। जब मैं कोर्ट में गया तो वो लोग मेरी खिल्ली उड़ा रहे थे और मैंने अभी तक किसी को हायर नहीं किया है और मैंने उनको एक डिस्चार्ज पिटीशन फ्रेम करके दी थी। और जब मैंने वो डिस्चार्ज पिटीशन डाली और चीज़ों को कोर्ट के समक्ष रखा, उनके चेहरे के रंग ही उड़ गए। और जब मैं बाहर निकला तो वो और उनके साथ जो भी लोग थे उन सबका चेहरा बिल्कुल डल हो रखा था। तो दोस्तों ये आपकी स्ट्रेटेजी पे ही होता है ना कि आप किस तरह से आगे बढ़ रहे हैं। अगर आप वहां जाकर के गुनाहगार की तरह खड़े हो जाएंगे, गुनाहगार की तरह खड़ा होना मतलब जाके अपना रिप्लाई सबमिट कर देंगे, ये मेरा रिप्लाई है, तो कोर्ट क्या करेगा? कोर्ट कहेगा ठीक है आपने रिप्लाई सबमिट कर दिया, अब अगली डेट पे एफिडेविट देना, फिर interim maintenance पे बात होगी। तो आपने एक तरह से लड़ने से पहले ही हथियार डाल दिए। अब ये बात एक अलग है, आपका डिसमिसल एक्सेप्ट होता है, खारिज होता है, आपका डिस्चार्ज एक्सेप्ट होता है या खारिज होता है, लेकिन आपको कम से कम कोशिश तो करनी चाहिए। कोशिश करने से हो सकता है रिजल्ट मिले, हो सकता है रिजल्ट ना मिले पॉजिटिव, लेकिन कम से कम कुछ सीखने को तो मिलेगा ही, कम से कम सामने वालों पे कुछ फर्क तो पड़ेगा ही, कम से कम कुछ टाइम तो जाएगा ही, कम से कम सामने वालों की कुछ हैरेसमेंट तो होगी ही। तो कहने का मतलब अगर आप अपनी तरफ से स्टेप्स ही नहीं लेंगे तो फिर तो कुछ भी नहीं हो सकता। तो कहीं ना कहीं स्टैंड लेना पड़ता है। और मेनली तो मैट्रिमोनियल में यही देखा जाता है कि जब तक वो लोग कर रहे होते हैं कुछ भी अपनी तरफ से, तब तक उनको फ़र्क नहीं पड़ रहा होता, वो आपके सामने अपने उल्टे सीधे डिमांड्स रख रहे होते हैं। और जहां आपकी तरफ से कुछ स्टेप्स उठ जाते हैं जिससे उनको तकलीफ होने लगती है, वहाँ वो निपटाने पे आ जाते हैं कि इसको निपटा लो, और फिर डिमांड्स भी रीजनेबल हो जाती हैं। और तकलीफ की डिग्री अगर बढ़ जाए तो फिर तो वो सीधा इस बात पे आ जाते हैं कि हमें कुछ भी नहीं चाहिए, निपटा लो बस। अब हर एक केस अलग होता है, तो ये हर एक केस पर डिपेंड करता है हम सामने वाले को कैसे रास्ते पे ला सकते हैं। हर एक की चाबी अलग अलग होती है और चाबी कैसे और किस तरफ घुमानी है इस पर भी बहुत कुछ डिपेंड करता है। तो ऐसा भी नहीं है कि बहुत सिंपल सब कुछ है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि इम्पॉसिबल है। अगर आप करना चाहें तो सब कुछ हो सकता है। दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.